एक मेजर एम्बेरसमेंट है for world's most powerful military. यहाँ पे आप देखोगे इस पे आर्टिकल है, यूएस सोल्जर्स ने गलती से एक्सीडेंटली leak कर दिए हैं न्यूक्लियर सीक्रेट्स स्टडी ऐप्स के थ्रू। ये बहुत बड़ी बात है। ज़्यादातर ये यूरोप में हुआ है। यूरोप में जो भी यूएस के न्यूक्लियर वेपन्स डिप्लॉयड हैं, तो रशिया को बाय the way इस डेवलपमेंट से बहुत फ़ायदा हुआ होगा। रशियंस ऑब्वियसली बात है हंस रहे होंगे आज के समय अमेरिकन पर। और ये एक और आर्टिकल है वॉइस ऑफ अमेरिका का। ये आर्टिकल हमेशा मैं आपको दिखाता हूँ वॉइस ऑफ अमेरिका का, क्योंकि ये यूएस का गवर्नमेंट बैक्ड न्यूज़पेपर आउटलेट है। तो ये लोग भी ओपनली यहाँ पर कह रहे हैं कि यूएसए के सीक्रेट्स एक्सपोज हो चुके हैं। जो भी हमारे यहाँ पर न्यूक्लियर सीक्रेट्स थे, न्यूक्लियर बॉम्ब कहाँ पर हैं, उनको यूज़ कैसे करना है, पासवर्ड्स वगैरह सब कुछ, एवरीथिंग हैज़ बीन लीक्ड। मैं आपको ये बात गारंटी देके कहता हूँ कि अगर ये जो news है ऐसे टाइम में आती जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे, तो अब तक ये यूएस मीडिया में बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा होता, मगर सिंस जो बाइडन प्रेसिडेंट है तो, तो इतना ज़रा इस चीज़ को लेकर पैनिक मचा नहीं हुआ। और मुझे पता है कि सबसे पहले आप यहाँ पर ये पूछोगे, यूएसए के न्यूक्लियर बॉम्ब्स, न्यूक्लियर मिसाइल्स वगैरह ये यूरोप में भी डिप्लॉयड है। I mean ये तो सबको पता है कि यूएसए के जो बेसेस हैं ये बिल्कुल पूरी दुनिया में आपको मिलेंगे। जो भी यहाँ पर देश आप देख रहे हो इन मैरून कलर, यहाँ पे आपको मिलेंगे यूएसए के स्टैंडर्ड military बेसेस, चाहे जापान हो, उसके अलावा फिलीपींस, फिर यहाँ पे साउथ कोरिया, फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया, यूएस, ब्राज़ील में है इनके बेसेस। गल्फ कंट्रीज़ में तो कम्प्लीटली यूएस की आपको डोमिनेशन दिखेगी। इवन टर्की में भी आपको यूएस के military बेसेस मिलेंगे। और फिर यूरोप में प्रॉपरली आप अगर जाओ तो ग्रीस में, इटली में, यहाँ पर जर्मनी, डेनमार्क, यूके, यूएस के military बेसेस आपको ऑलमोस्ट दुनिया भर में मिलेंगे। एग्जाम्पल के लिए ये रामस्टाइन एयरबेस है जर्मनी में, यूएस का बहुत ही फेमस है। बताया जाता है कि यहाँ पे एफ थर्टी फाइव बहुत ही बड़ी संख्या में डिप्लॉय करके रखते हैं और रशिया का हमेशा ये टारगेट रहता है ये ये एयरफोर्स बेस। एक रशियन आर्मी जनरल ने एक बार ये भी कहा था कि रामस्टाइन एक दिन अगर गिर गया तो बहुत ही जल्दी जो बाकी यूएस के बेसेस हैं इन पर भी बॉम्बिंग कर सकता है रशिया। तो खैर ये तो हमने बात कर ली है military की, ठीक है, सोल्जर्स डिप्लॉयड हैं, यहाँ पर फाइटर एयरक्राफ्ट डिप्लॉयड है। फिर अगर हम बात करें न्यूक्लियर वेपन्स की, तो यूएसए ने बताया जाता है कि सिर्फ यूरोप में 150 न्यूक्लियर ग्रेविटी बॉम्ब्स रखे हैं। ये ऑब्वियस सी बात है रशिया के लिए कि कल को कोई भी इशू होता है रशिया के साथ, कोई भी मेजर वॉरफेयर होती है, तो सीधा यूरोप से इनके प्लेन उड़ेंगे और रशिया की वेरियस सिटीज़ पर ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स यहाँ पर गिरा देंगे। और यूएस जो ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स है ये रखता है प्राइमरली पांच देशों में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला देश है इटली, फिर है जर्मनी, फिर है टर्की। टर्की में आप सोचोगे ये लोग इतना इसराइल के अगेंस्ट बोलते हैं, यूएस के अगेंस्ट बोलते हैं, ये लोग इसराइल के वेपन्स परचेज करते हैं, फॉर एग्जांपल ड्रोन्स परचेज करते हैं, इसराइल के साथ ट्रेड करते हैं। फिर यूएस के सोल्जर्स टर्की में डिप्लॉयड है, यूएस के न्यूक्लियर बॉम्ब्स भी टर्की में डिप्लॉयड है। तो मैं इसलिए कहता हूँ the most hypocrite country in the world. और बिल्कुल जो इनका इन सिरलिक नाम का एक एयरबेस है टर्की में, वहाँ पर यूएसए के न्यूक्लियर बॉम्ब्स हमेशा डिप्लॉयड रहते हैं। कभी भी ये लोग चाहे कहीं भी बॉम्बिंग करनी है ईरान में कहीं भी, तो टर्की से ही उड़ेंगे ये वेपन्स और यहाँ पे बॉम्बिंग करना ये लोग स्टार्ट कर देंगे। उसके अलावा बेल्जियम और फिर नेदरलैंड्स, ये जो पांच देश हैं यहाँ पर यूएस के न्यूक्लियर बॉम्ब्स आपको मिलेंगे एटलीस्ट इन यूरोप। बाकी मुझे पता नहीं है, हो सकता है कि साउथ कोरिया में भी हो, जापान में भी हो, वहाँ के डिटेल्स ये लोग रखते हैं बहुत सीक्रेट। मुझे आज तक कोई प्रॉपर यूएस डॉक्यूमेंट मिला नहीं है साउथ कोरिया या फिर जापान में न्यूक्लियर बॉम्ब्स का। तो खैर ऑब्वियस सी बात है कि जब यूएसए अपने न्यूक्लियर बॉम्ब यूरोप के कई देशों में रखेगा फ्यूचर में इस्तेमाल के लिए, तो एक टीम भी इनके साथ रखनी होगी। ये टीम ध्यान रखेगी, क्योंकि देखो ऑब्वियस सी बात है, जब आप एक न्यूक्लियर बॉम्ब कहीं पे रखते हो आपको आसपास का एरिया कंप्लीटली गार्डेड चाहिए। आप नहीं चाहते कि गलती से भी वहाँ पे कल को कोई अटैक कर दे, आप बिल्कुल नहीं चाहोगे कि कल को कोई आतंकवादी वहाँ पे हमला हो जाए। जो भी प्रोटोकॉल होते हैं वहाँ पे होते हैं टॉप सीक्रेट, मीडिया आसपास नहीं आएगा, और अंदर जो लोग काम करते हैं वो बहुत क्वालिफाइड होते हैं, बहुत डिसिप्लिन्ड होते हैं। ये बात दुनिया सोचती थी, मैं भी सोचता था, मगर अब जो यहाँ पे इन्होंने कर दिया है इससे साफ लग रहा है कि यूएस की military में भी इनडिसिप्लिन, इनकॉम्पिटेंसी ये फैल चुकी है। जो इनके सोल्जर्स हैं ये भी प्रॉपर तरीके से प्रोटोकॉल फॉलो करते नहीं है। अब हाल ही में क्या हुआ, अब ये बात आपको समझनी होगी, जो ये बेसिस हैं जहाँ पर ये लोग न्यूक्लियर बॉम्ब रखते हैं, जो लोग वहाँ पर काम करते हैं उनकी नौकरी बहुत बोरिंग होती है, बहुत मुश्किल होती है। दिन में कई बार उनको प्रोटोकॉल निभाने होते हैं। कोई एक आदमी एक कमरे में गया, वहाँ पे अलग पासवर्ड यूज़ करना है, फिर अलग कमरे में गया, वहाँ पे अलग पासवर्ड यूज़ करना है, हर जगह सिक्योरिटी चेकअप होते हैं। बेसिकली एक आदमी को हमेशा पचासियों टाइप के पासवर्ड मेमोराइज करके रखने होते हैं, या फिर कई जो प्रोटोकॉल है कि इस तरीके से हम दरवाज़ा खोलेंगे, इस तरीके से लोग बाहर जाएंगे अंदर जाएंगे, ये सारी बातें रखनी होती है हमेशा याद। और सिंस ह्यूमन ब्रेन भूल सकता है ये सब बातें, तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि हर छः सात महीने में टेस्ट लेते हैं अपने लोगों का कि जो भी प्रोटोकॉल है, सेफ्टी प्रोटोकॉल, सिक्योरिटी प्रोटोकॉल, क्या आपको याद है, क्या आपको पासवर्ड्स याद है, क्या जो पासवर्ड्स रिसेंटली चेंज हुए हैं ये सब आपको याद है। तो <laughs> इन लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया, यूएस के सोल्जर्स ने फ्लैश कार्ड ऐप्स होती हैं वो यूज़ करनी शुरू कर दी इसको मेमोराइज करने के लिए। ये बच्चों वाले काम है, फ्लैश कार्ड ऐप्स होती है, आप गूगल प्ले स्टोर में देखोगे कहीं आपको मिल जाएगी। ये एक तरीका होता है कुछ मेमोराइज करने का। उसमें क्या होगा, बहुत ही सिंपल ऐप्स होती हैं, कोई खास नहीं होता। ये ज़्यादातर स्कूल के बच्चे यूज़ करते हैं इस टाइप की ऐप।
इसमें क्या होगा, आपके सामने कार्ड बना आ जाएगा, उस पर आप क्वेश्चन लिख दो, क्वेश्चन के पीछे आंसर लिख दो, लगातार अपने पचास साठ ऐसे कार्ड्स बना दो, फिर खेलते रहो। आपके सामने एक कार्ड आएगा, उस पर क्लिक करो, आपको बताना होगा कि सही आंसर क्या है। सही आंसर फिर आपको जो कार्ड है वो फ्लिप हो गया, आपको दिखेगा कि सही आंसर यहाँ पे है। तो इन्होंने ये ऐप्स जो यूएस में बच्चे इस्तेमाल करते हैं स्कूल में टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए, इन्होंने हाई प्रोफाइल जो यहाँ पे पासवर्ड्स हैं, जो न्यूक्लियर बॉम्ब की लोकेशन है, ये सब मेमोराइज करने के लिए ये गूगल प्ले स्टोर की फ्लैश कार्ड ऐप्स का यूज़ करना शुरू कर दिया। अब फिर क्या होना था, ये जो ऐप का डेटा ये पब्लिक में जाता है। आप बेसिकली एक डेवलपर की जो ऐप है वहाँ पर आप, आई मीन मुझे सही में यकीन नहीं होता कि ये हुआ है। अब ज़्यादातर जो रिसर्चर्स हैं जिन्होंने रिपोर्ट्स लिखी है, जिन्होंने आर्टिकल्स लिखे हैं इस पर, वो यकीन नहीं कर पाते कि ये एक्चुअली हो गया है। एक जोक सा लगता है काफ़ी बार, मगर यहाँ पे आप देखोगे इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं ये ऑनलाइन हर जगह आपको मिलेंगे। कंप्लीट इंफॉर्मेशन पासवर्ड समेत, किस कमरे में यूएस के न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं, कहाँ पर है, कब से वहाँ पे न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं, अंदर जाने का प्रोटोकॉल क्या है, बाहर आने का प्रोटोकॉल क्या है, सब कुछ leak हो चुका है इस तरीके से। ये तो मैंने थोड़ा भाई सेंसर कर रखा है क्योंकि ये पूरा ये दिखाना सही नहीं होगा I think, but online everything is very much visible right now. और एक ह्यूज एम्बेरसमेंट है यूएस military के लिए, ऑब्वियस सी बात है, कई लोगों की नौकरी यहाँ पे जाने वाली है, उनको कोर्ट मार्शल ये करेंगे और फिर से इनको मोस्ट प्रॉब्ली नए बेसिस बनाने होंगे, नए यहाँ पे प्रोटोकॉल सेट करने होंगे, पासवर्ड चेंज करने होंगे, क्योंकि कम्प्लीटली यूरोप में जो इनका न्यूक्लियर वेपन्स सिस्टम था ये एक्सपोज हो चुका है। रशियंस को बिना कोई जासूस भेजे, बिना मेहनत किए इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि इन द फ्यूचर भी ये लोग काफ़ी कुछ आप कह सकते हैं एंटिसिपेट कर पाएंगे कि यूएस अपने न्यूक्लियर बॉम्ब्स कहाँ पे स्टोर करके रखता है। और ये आप देख पाएंगे, ये फोटो भी leak हुई है, ये सब लोग हैं इस military बेस के, ऐसे military बेसिस के जो यूरोप में आपको मिलेंगे। ये एक न्यूक्लियर बॉम्ब यहाँ पे है और सब लोग, इन सब लोगों ने ही आपस में जो ऐप्स वगैरह है ये यूज़ करके जो इन्फॉर्मेशन है गलती से leak कर दी है। किसी का यहाँ पे इंटेंशन था नहीं, ऑब्वियस सी बात है, किसी ने सोचा नहीं था कि जो ये ऐप्स का डेटा है ये ईजिली एक्सेसिबल है पब्लिक में, ये जो कार्ड्स हैं मिल जाते हैं आराम से, कोई मुश्किल नहीं होती यहाँ पर। सो इट्स वेरी सिली, बहुत ही सिली है। और ओवरऑल यूएस military पर्सनल ने लिटरली बिखेर दिए हैं इनके न्यूक्लियर सीक्रेट्स पूरी दुनिया के सामने। और इस एपिसोड के बाद देखो अब यूरोप में फिर से ये भी बातचीत चल रही है कि हम लोग यूएसए के न्यूक्लियर वेपन्स अपने देश में रखते भी क्यों हैं। इस बात पर भी कई लोग सवाल उठा रहे हैं कि पहली बात तो इनके जो यहाँ पे स्टैंडर्ड्स हैं अपने न्यूक्लियर बेसिस में ये अप टू डेट है नहीं, फिर उसके अलावा हम इनके न्यूक्लियर वेपन्स रखकर खुद बहुत बड़ा एक डेंजर रख रहे हैं अपने ऊपर कि कल को अगर मान लो एक बहुत बड़ा सिस्टमेटिक आतंकवादी हमला होता है ऐसे किसी बेस पर और कोई आतंकवादी यहाँ पर एक बॉम्ब डेटोनेट कर देते हैं तो ये होगी एक ह्यूज ट्रेजेडी। और अभी के लिए जो बाइडन ने इस पूरे इवेंट पे कोई स्टेटमेंट दी नहीं है, मोस्ट प्रॉब्ली देंगे भी नहीं।
ये यही कोशिश करेंगे कि जो भी यहाँ पे हुआ है इस पर इंटरनेशनल मीडिया ज़रा बातचीत ना करे, ये बात थोड़ी सी दब जाए, क्योंकि यूएस की यहाँ पर काफ़ी बेइज्जती हुई है। जो इनकी एक इमेज थी बहुत ही एक प्रोफेशनल आर्मी की, प्रोफेशनल military की, इसको काफ़ी झटका लगा है। बट होपफुली हम यही कह सकते हैं कि उम्मीद है कि इन द फ्यूचर ये लोग ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म, ज़्यादा डिसिप्लिन लाएंगे अपनी military में, और इन द फ्यूचर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अगर ऐसा लगातार होता है तो इनके न्यूक्लियर वेपन्स गलत हाथ में भी जा सकते हैं। और हाँ, इस टॉपिक के बारे में आप अगर और पढ़ना चाहते हैं तो बेलिंग कैट करके एक थिंक टैंक है यूएस बेस्ड, जिसने जो ये पूरी स्टोरी है सबसे पहले ब्रेकआउट करी। इन्होंने ही सर्च किया ये यहाँ पर फ्लैश कार्ड्स को और ये बताया कि सारी जो इन्फॉर्मेशन है it is very much available online, सब कुछ इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन आंसर फॉर्म में अवेलेबल है, न्यूक्लियर सीक्रेट्स। सो uh, ये अगर आपको पढ़ना है इसके बारे में तो बेलिंग कैट करके इनकी वेबसाइट है, वो आप सर्च करोगे तो होम पेज पे ही आपको इसकी जो रिपोर्ट है ये मिल जाएगी। और फाइनली मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, क्लिक करो एग्जाम पे। फॉर एग्जांपल आप अगर प्रिपेयर कर रहे हैं for UPSC, CSE, click UPSC, CSE, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो प्लस कोर्स है ट्वेल्व मंथ का आपको पड़ेगा फोर थाउजेंड वन ट्वेंटी फाइव का, मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज़ करिए यहाँ पर code P D ten and the prices will fall. So use the code P D ten and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.